हमारे YouTube channel Smila Tutorials में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इसे सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन साथ साथ मिलते रहें। मैं BrijRaj कंप्यूटर फैकल्टी, आज हम subject computer science class plus one chapter eight operators and expressions in C में इस चैप्टर के multiple choice questions, fill in the blanks और very short answer type questions पढ़ेंगे। तो ये पार्ट शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि ऑपरेटर्स क्या हैं, कि ऑपरेटर्स कुछ किस्म के सिंबल्स होते हैं या चिन्ह होते हैं जिनका काम सी भाषा में किसी भी किस्म का ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए किया जाता है। जैसे कोई नंबर प्लस करना है, माइनस करना है, गुना करना है, डिवाइड करना है, रिमाइंडर निकालना है, less than greater than condition check करनी है वो। और इसके साथ साथ जो एक्सप्रेशन है वो क्या है कि एक्सप्रेशन मैथमेटिक्स के एक फॉर्मूले की तरह होते हैं जो ऑपरेटर्स और ऑपरेंड्स पे काम करते हैं। ऑपरेटर मैंने आपको बता दिया सिंबल होते हैं, बट ऑपरेंड्स क्या है कि ऑपरेंड कुछ वेरिएबल्स, कांस्टेंट या डाटा आइटम्स होती हैं जिनके ऊपर किसी भी तरह की कैलकुलेशन की जाती है। तो सबसे पहले बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन नंबर वन है, the symbols which are used to perform some specific type of operation on data are called. Means कि वो सिंबल या चिन्ह जो किसी डाटा के ऊपर खास किस्म का ऑपरेशन परफॉर्म कराने के लिए यूज होते हैं उनको क्या कहा जाता है। तो इसके ऑप्शंस हैं ऑपरेंड्स, ऑपरेटर्स, एक्सप्रेशंस और फॉर्मूलाज। तो इसका सही आंसर है ऑपरेटर्स, कि ऑपरेटर वो सिंबल्स होते हैं जो किसी भी तरह की कैलकुलेशन या ऑपरेशन परफॉर्म करने के काम आते हैं। नंबर दो, which operator acts only on one operand, कि कौन सा ऑपरेटर केवल एक ही ऑपरेंट या वेरिएबल के ऊपर काम करता है। तो इसके ऑप्शंस हैं यूनरी, बाइनरी, टर्नरी और कंडीशनल। तो इसका सही आंसर है यूनरी। तो यूनरी का मतलब होता है कि जो ऑपरेटर किसी सिंगल वेरिएबल पे काम करे उसको यूनरी बोलते हैं, जो दो पे काम करे उसको बाइनरी बोलते हैं, जो तीन पे काम करे उसको टर्नरी बोलते हैं। अगर सही और गलत का फैसला लेना हो तो उसके लिए कंडीशनल ऑपरेटर यूज होता है। Number three, which of the following is not a logical operator, कि इनमें से कौन सा लॉजिकल ऑपरेटर नहीं है। तो इसके ऑप्शंस हैं एंड और इक्वालिटी या नॉट। तो इसका आंसर है इक्वालिटी, कि एंड भी लॉजिकल ऑपरेटर है और भी और नॉट भी, बट इक्वालिटी जो है ये कंपैरिजन ऑपरेटर है, ये रिलेशनल ऑपरेटर है जो दो वेरिएबल्स को कंपेयर करने के काम आता है। बाकी लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में जब हम क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे उस समय इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे।
नंबर चार, which symbol use for ternary operator, कि टर्नरी ऑपरेटर के लिए कौन सा चिन्ह यूज होता है? तो इसके ऑप्शन हैं colon question mark, semi colon question mark, question mark colon और क्वेश्चन मार्क सेमी कोलन। तो इसका सही आंसर है क्वेश्चन मार्क कोलन। तो बताना चाहूँगा कि जो टर्नरी ऑपरेटर है इसको कंडीशनल ऑपरेटर भी बोलते हैं। इसकी जरूरत तब पड़ती है जब हमने सही या गलत का फैसला करना हो। Number five, which of the following can not be considered as assignment operator, कि इनमें से कौन सा असाइनमेंट ऑपरेटर नहीं है? तो इसके ऑप्शन है equal to, double equal to, plus equal to और मॉडुलस या परसेंटेज इक्वल टू। तो इसका सही आंसर है डबल इक्वल टू। जो डबल इक्वल टू है ये एक रिलेशनल ऑपरेटर है जो दो वेरिएबल्स को कंपेयर करने के काम आता है, जबकि जो इक्वल टू है ये असाइनमेंट ऑपरेटर है, ये क्या करता है कि राइट हैंड साइड वाले वेरिएबल की वैल्यू लेफ्ट वाले वेरिएबल में कॉपी करता है, और जो प्लस इक्वल टू है ये क्या करता है कि राइट वाली वैल्यू लेफ्ट वाले वेरिएबल में प्लस कर देता है, और जो परसेंटेज इक्वल टू या मॉडुलस इक्वल टू है ये करता है राइट वाली वैल्यू को लेफ्ट वाले के साथ डिवाइड करके रिमाइंडर निकालता है। नेक्स्ट है fill in the blanks. Number one, dash are the data items on which operators can perform operations, कि डैश वो डाटा आइटम्स हैं जिनके ऊपर ऑपरेटर्स अपना काम करते हैं। तो इसका ऑप्शन है ऑपरेंड्स, कि ऑपरेंड सी लैंग्वेज में डाटा आइटम्स होती हैं, वेरिएबल्स होते हैं या कांस्टेंट होते हैं जिनके ऊपर ऑपरेटर किसी भी तरह का ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं या कैलकुलेशंस करते हैं। Number two, unary operator acts on only dash operand, कि यूनरी ऑपरेटर हैं वो डैश ऑपरेंड पर काम करते हैं। तो इसका आंसर है वन या सिंगल, कि यूनरी ऑपरेटर सिंगल वेरिएबल या ऑपरेंड पर काम करते हैं। Number three, dash arithmetic operator performs only on integer operand. Integer का मतलब होता है कि जिसके अंदर डेसिमल पॉइंट नहीं आता, तो इसका आंसर है मॉडुलस। तो मॉडुलस ऑपरेटर का सिंबल परसेंटेज होता है। इसका काम क्या है कि अगर आप सी लैंग्वेज में रिमाइंडर फाइंड आउट करना चाहते हो तो उसके लिए मॉडुलस ऑपरेटर यूज होता है। आपको पता है कि जब हमने रिमाइंडर निकालना हो तो उस टाइम पे जो हमारे नंबर्स है इंटीजर टाइप के होने चाहिए, विदाउट डेसिमल पॉइंट होने चाहिए। Number four, when value of one type is converted into some other type it is called dash. Means कि जब हम एक किस्म की वैल्यू को किसी दूसरी किस्म की वैल्यू में कन्वर्ट करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर है टाइप कन्वर्जन। मींस कि सी लैंग्वेज में जब हम एक डाटा टाइप को दूसरे डाटा टाइप में कन्वर्ट करते हैं तो उसको टाइप कन्वर्जन कहा जाता है। Number five, ternary operator is also known as dash. कि टर्नरी ऑपरेटर को और क्या बोलते हैं? तो इसका आंसर है कंडीशनल ऑपरेटर। तो इसके बारे में आपको पहले भी बताया है कि कंडीशनल ऑपरेटर का जो सिंबल है वो क्वेश्चन मार्क और कोलन होता है, और इसका प्रयोग क्या है कि अगर हम सही और गलत कंडीशन का फैसला करना हो, सही गलत का फैसला करना हो, उस समय इसका प्रयोग होता है।
नेक्स्ट है very short answer type questions. तो जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है वो है which operator causes its operand to be increased by one, कि कौन सा ऑपरेटर अपने ऑपरेंड जहां वेरिएबल में एक अंक बढ़ाता है। तो इसका आंसर है इंक्रीमेंट ऑपरेटर। जो इसका सिंबल है वो प्लस प्लस होता है। और आपसे पूछा जाए कि वो कौन सा ऑपरेटर है जो ऑपरेट, ऑपरेंड की कीमत में एक अंक घटाता है, उसके लिए होता है डिक्रीमेंट ऑपरेटर, माइनस माइनस। तो ये एक यूनरी ऑपरेटर है। Number two, which operators are used to test relationship between two variables, कि कौन सा ऑपरेटर दो वेरिएबल्स के बीच में संबंध को टेस्ट करने के लिए प्रयोग होता है। तो इसका आंसर है रिलेशनल ऑपरेटर्स। कि रिलेशनल ऑपरेटर्स वो होते हैं जो कंपैरिजन करने के काम आते हैं, जैसे less than, greater than, less than equal to, greater than equal to. Number three, write all the arithmetic operators used in C programming. कि सी प्रोग्रामिंग में कौन कौन से ऑपरेट, अर्थमेटिक ऑपरेटर्स यूज होते हैं। तो इसका आंसर है प्लस, माइनस, स्टार का मतलब होता है मल्टीप्लाई, स्लैश का मतलब होता है डिवाइड और परसेंटेज का मतलब होता है रिमाइंडर। बाकी इस चे-, इस चैप्टर में जब हम क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे उस समय इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। Number four, which operator returns the size of its operand in bytes. कि कौन सा ऑपरेटर अपने जो ऑपरेंड उसका साइज बाइट्स के फॉर्म में वापस भेजता है। तो इसका आंसर है साइज ऑफ। कि साइज ऑफ एक यूनरी ऑपरेटर है। इस ये किस पे डिपेंड करता है कि जो भी हमने वेरिएबल लिया, ऑपरेंड लिया है, जो उसकी डाटा टाइप पे डिपेंड करता है। कि अगर हमारे ऑपरेंड की डाटा टाइप इंटीजर है तो ये टू बाइट्स देगा, अगर फ्लोट है तो चार बाइट देगा, अगर करेक्टर है तो वन बाइट रिटर्न करेगा। Number five, write the name of two ways of type conversion. कि टाइप कन्वर्जन की दो किस्मों के बारे में बताएं कि ये कौन-कौन सी होती हैं। तो इसका आंसर है इम्प्लिसिट एंड एक्सप्लिसिट। ये जो टाइप कन्वर्जन है ये दो तरह की होती है, implicit and explicit. Type conversion क्या करती है कि एक डाटा टाइप को दूसरी डाटा टाइप में कन्वर्ट करती है। जो इम्प्लिसिट कन्वर्जन है ये ऑटोमेटिकली परफॉर्म हो जाती है, इसके लिए इक्वल टू हम यूज करते हैं। मान लो हमने एक वेरिएबल फ्लोट टाइप लिया है और एक इंटीजर लिया है, हम क्या करते हैं कि फ्लोट वाली वैल्यू को इंटीजर वाले वेरिएबल में इक्वल टू से लिख देते हैं। अब क्या होगा कि जब उसको इंटीजर वाले वेरिएबल में लिखेंगे तो उसके जो डेसिमल पॉइंट के बाहर वाली कीमत है वो हट जाएगी, क्योंकि फ्लोट नंबर जो होते हैं वो डेसिमल पॉइंट के साथ आते हैं, इंटीजर विदाउट डेसिमल पॉइंट आते हैं। इसी तरह अगर हम इंटीजर वाली वैल्यू को फ्लोट वाले वेरिएबल में लिख देते हैं तो क्या करेगा वो कि वो इंटीजर वाली वैल्यू के लास्ट में डेसिमल पॉइंट वाली वैल्यू इंसर्ट कर देगा। इसी तरह जो एक्सप्लिसिट कन्वर्जन होती है इसमें क्या होता है कि हम क्या करते हैं, कास्टिंग यूज करते हैं। ये ऑटोमेटिक नहीं होती, इसे हम खुद करना पड़ता है। इसके बारे में आगे डिटेल में पढ़ेंगे।
सिक्स्थ है how many relational operators are present in C language इस सी लैंग्वेज में कितने रिलेशनल ऑपरेटर्स यूज होते हैं? तो इसका आंसर है six less than less than equal to greater than greater than equal to double equal to equality operator और नॉट इक्वल टू ये रिलेशन ऑपरेटर्स हैं जो सी लैंग्वेज में यूज होते हैं। तो बाकी जब हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे तो उस टाइम भी इसके प्रोग्राम भी करेंगे और इसकी थ्योरी के बारे में भी पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या अपने कंप्यूटर अध्यापक की मदद ले सकते हैं। धन्यवाद।